पाथडिया के ग्रामिनों ने लगाया मनरेगा में कम मज़दूरी देने का आरोप कार्या भह्यसकार करते हुए तैसिलदार को सोफा ग्यापन पिलानी पंचायत समीती छेतर की ग्राम पंचायत मोरवा के गाउं पाथडिया में बुद्वार को मनरेगा के अंतरगत काम कर रहे ग्रामिनों ने कम मजदूरी देने का आरोप लगाते हुए कारे का भहिसकार कर दिया ग्रामिनों का आरोप है कि उन्हें जो काम दिया गया है उसके लिए कम मजदूरी का बुक्तान किया जा रहा है पाथडिया गाउं की जोहडी में मिट्टी हटाने का काम कर रहे 31 ग्रामिनों का कहना है कि उन्हें जो काम दिया गया है उसके लिए प्रती वैक्ती 150 रुपय का भुकतान प्रती दिन किया जा रहा है जो की नियायुचित नहीं है काम के इसाब से उन्हें मनरेगा के लिए निर्धारित अधिक्तम 266 रुपय मजदूरी का भुकतान किया जाना चाहिए गाउं में कारिय भहिसकार करते हुए मनरेगा में काम कर रहे सभी 31 ग्रामिन पिलानी पहुँचे यहाँ पारसद राजकुमार नायक और दर्या सिंग के निर्तरत्वा में उन्होंने तैसिलदार सुरेंदर कुमार को SDM के नाम ग्यापन सोपा ग्रामिनों ने ग्यापन में काम के बदले उचित मजदूरी देने की मांग की है पंचायत समिती जेएं जियात चोहन ने बताये कि टास्क के अनुसार मजदूरी का ओनलाइन भुक्तान होता है काम पूरा हो तो भुक्तान भी पूरा होता है जाच करवाई जा सकती है भुक्तान गलत नहीं हुआ है मलसिसर में देर रात कपड़े की दुकान जलकर हुई राख 80 लाख रुपे के आसपास हुआ नुकसान मलसिसर कस्वे में बीती देर रात वार्ड नमबर पांच इस्थित एक कपड़े की दुकान में आग लगने से वैपारी का लाखो रुपे का कपड़ा जलकर राख हो गया भूदा का बास निवासी अजय कुमार ने चौमाल मारकेट में यह दुकान कर रखी थी रात स्याड़ ग्यारा बजे दुकान मालिक को दुकान से धुआ निकलता हुआ दिखाई दिया उसने तुरंत अजय वैप पुलिस को सूचना दी दुकान बड़ी होने के कारण बीच में पार्टीशन कर आधी दुकान दूसरे को दे रखी थी जुन जुनों से पहुंची दमकल ने तीन घंटे की कड़ी मसकत के बाद आग पर काबू पाया बावजूद इसके सुबए छे बजे तक दुकान में आग जल रही थी प्राप्त जानकारी के अनुसर आग जनी की इस घटना से दुकानदार को 80 लाख रुपे के आसपास का नुक्सान हुआ है वही आग जनी से दूसरी कुलर की दुकान में भी नुक्सान हुआ है पिलानी पुलिस ने नरहडवर रामनात्पुरा में अवैद सराप बेच रहे दो लोगों को किया गिरफतार पिलानी पुलिस ने अवैद सराप के खिलाफ कारवाई करते वे दो लोगों को गिरफतार किया है पिलानी थानादिकारी नरैंड सिंग के नेतरत्व में गठित टीम ने नरहड में कारवाई करते वे अवैद सराब बेच रहे रवेंदर सिंग पुत्तर पोकरमल को गिरफतार कर देशी सराब के 48 पवे जबत किये हैं वहीं पुलिस ने रामनात्पुरा में दूसरी कारवाई करते वे कर्शनकुमार निवासी रामनात्पुरा को गिरफतार करते वे देशी सराब के 45 पवे जबत किये हैं गिरफतार दोनों आरोपियों के खिलाफ आपकारी अधीनियम में मुकदमा दर्जकर अनुसंधान किया जा रहा है डालमिया सेवा संस्थान के तत्वाधान में सरमदान अभियान से बदली बुखाना गाउं के तलाब की तस्वीर जुन्जनु झिले के वीबिन गाउं में वर्षा जल सरक्षन, समन्वित कर्षी एवं प्रयावरन सरक्षन के छेतर में कारय करने वाली रामकर्षन जेद्यार डालमिया सेवा संस्थान द्वारा बुखाना गाउं में तलाब की तस्वीर बदल दी गई डालमिया सेवा संस्थान ने सन 2017-18 में निर्मित नंदू वाला जोहड में इस्थित तालाब के जिन्यूरदार के बारे में ग्राम विकास समीती वे ग्रामिनों से चर्चा की क्योंकि तालाब में पहले की तुलना में जल आवक छमता सिमित हो गई थी साथी इसमें पेड़ पोदे उगाने के कारण पानी की भराव छमता भी कम हो गई थी इन सब को मध्यनजर रखते हुए तैह हुआ कि इस रमदान अभियान के तहत तालाब की तस्वीर किस परकार बदली जाए ताकि आगामी बारिश के समय वर्षा जल ज्यादा से ज्यादा एकत्रीत हो सके और भूजल स्तर में इजाफा हो संस्तान के प्रियोजना प्रबंदक बुपेंदर पालीवाल, प्रसाशनिक अधिकारी कुलदीप कुलहार, जल संसाधन एवं ग्रामिन विकास समन्वेक संजे सर्मा, कर्सी एवं वानिकी समन्वेक सुवेंदर भट एवं बुकाना पुरुव सर्पंच जुगलाल जांगि सुरजगट पुलिस वे डियेश्टे टीम ने संयुक्त रूप से कारवाई करते वे, हत्या के आरोप में फरार पांच आरोप्यों को गिरफ्तार करते वे, एक नाबालिक को निरूद किया है, जिला पुलिस अधिक्षक राश्री राजने गुरुवार को अपने कारेले में प्रेस वार्ताकर जानकारी देते हुए बताया कि जुन्जनु के सुरजगर थाना छेतर में 15 मई को कालू राम ने रिपोर्ट दर्ज करवाई थी कि उसके भाई रामेशर बलोदा जो की बजार से सब्जी लेकर घर जा रहा था रास्ते में जेठू राम नायक निवासी बलोदा उसे अपनी गाड़ी में बैठा कर ले गया उसके बाद उसकी लास को उसके घर के सामने पटक कर चले गए मामला दर्ज होने के बाद जंजनू एस्पी के नेतरत्व में डिएस्टे टीम और सुरजगर थाना दिकारी के नेतरत्व में टीम गठित की गई जिस पर कारवाई करते हुए पुलिस ने 48 गंटे में ही पांच आरोपी बलोदा निवासी दिपेंदर उर्फ चिन्टू, परविन कुमार उर्फ पी के सुभास उर्फ चिन्टू वे सतीस उर्फ सूका थथा परविन उर्फ बाबा निवासी उरिका को गिरफतार करते सराब के मामले को लेकर मारपीट की गई और मारपीट में म्रतक रामेशर बलोदा की मोथ हो गई उसके बाद यह पाचो आरूपी फरार हो गए थे जिनको पुलिस ने 48 घंटे में ही गिरफतार कर लिया है मुख्या बलोग शिख्षा अधिकारी असोग कुमार सर्मा ने बताया कि शिक्षा विभाग नवलगड पंचायत समीती ब्लोक को तंबाकू मुक्त रखने के लिए संकल प्रत है वही नवलगड पंचायत समीती परिसर को तंबाकू मुक्त बनाने के लिए परधान दिने सुन्डाने सभी अधिकारियों व करमचारियों को तंबाकू मुक्ती की सपदिलाई साथ ही 31 मई को मनाई जाने वाले विश्व तंबाकू निशेद दिवस की पुर्व तयारियों को लेकर दिशा निर्देश भी दिये लाल चोक पर सेखावाटी नहर आंदोलन 136 दिन भी रहा जारी किसानों ने कहा पानी के बिना सब खत्म हो रहा है चिडवा सिंगाना सडक मार्ग बस स्टेंड लाल चोक पर नहर की मांग कर रहे किसानों का धरना किसान सभा के बैनर तले 136 दिन भी जारी रहा परगति सील किसान बनवारिलाल चाहर की अध्यक्स्ता में गुरुवार को धरना दिया गया धरने पर पहुची महिलाओं ने कहा कि पानी के बिना खेती बाड़ी पसूदन वर रोजगार सब खत्म हो रहे है उन्होंने सरकार से मांग की है कि जल्द से जल्द से खावाटी छेतर को नहर का पानी उपलब्द करवाया जाए अर्डावता में पेजल संकट से परेशान एक यूवक पानी की टंकी पर चड़ा घंटो चली समझाईस के बाद उतारा नीचे चिड़ावा छेतर के गाउं अर्डावता में पेजल संकट से परेशान एक यूवक गुरुवार को जल्दाय विभाग की टंकी पर चड़ गया इसके बाद मोके पर ग्रामिनों की भीड जमा हो गई गटना की सूचना पर नायब तैसिलदार महिंदर चिड़ावा सियाई विनोथ सामरिया जल्दाय विभाग के एएन असोक पलसानिया सहीत अन्या अधिकारी मोके पर पहुँचे और यूवक से समझाईस की टंकी पर चड़े यूवक राजिस्ट कुमार ने पेजल संकट को लेकर एक ज्यापन देकर समझ्याओं के अतिसिगर समाधान की मांग की तकरीबन तीन गंटों तक चली समझाईस वै अधिकारियों के आस्वासन के बाद यूवक नीचे उत्रा यूवक के नीचे आने के बाद पुलिस वपरसासन महक में ने राहत की सांस ली साहिन मज़े से उसकी यह समझेश करेंगा उसमीचे उता लिया गया है